मैं एश्वरम असेंबली हलके के जितने भी हमारे मुसल्मान बुजरुग है बाई बहन है मैं आप तमाम लोगों को सलाम करता हूँ और आप लोगों से अदबन गुजारिश है कि आप लोग यहां से सबीता इंदर डिजी को जिताईए हम इसलिए अपील करते हैं कि हमने तेलंगाने के लिए जिद्दो जहद किया तेलंगाने के लिए लड़ा उस टाइम भी मैं कंदुकूर में कहीं जगा या इस हैदराबाद में भी कहीं जगा मेरा तक्रीर भी हुआ मैं उन दिनों कह रहा था हमारे तिलंगाना के जंग में इंसाफ है नेकी है नियत है अल्ला के गर में देर हो सकता लेकिन अंदेर नहीं है और अल्ला का करम हुआ तिलंगाना हासिल हुआ आप लोग एक बात को गवर कर सकते कांग्रेस के हुकुमत में कदम कदम पे दंगे फसाद होते थे, कर्फियू लग जाता था, आज हमारे दस साल के हुकुमत में एक बार भी कर्फियू नहीं लगा, एक बार भी दंगा नहीं हुआ, ये बात आप समझ सकते हैं, उन दिनों हम जो कह रहे थे, हमारे जो किलाफते लोग उल्टा पुल्टा बोल रहे थे, मैं कहा उस दिन, मुद्दाई लाग बुरा चाहे तो क्या होता, वही होता है जो मंजूरे कुदा होता है, तेलंगा ना हासिल हो गया, और आज माइनाटिस के डेवलेप्मेंट के लिए, अकलिये थी बहबूदी के लिए, हमने जो स्कूल कोले हैं, उसको रभिता रड़ी जी या मंत्री जी है, और वो एजुकेशन मिनिस्टर भी है, इसलिए बहतरीन जुनियर कालेजेज भी हमने कोल दिये, उन बच्चों को बहतरीन तालिम आसिल हो रहा है, और एक बात आपके कान पे डालना चाहूंगा जरूर, हमसे पहले दस साल कांग्रेस का हुकुमत था, उनके दस साल के दोर में उन्होंने मैनाटी डिवलिप्मेंट के लिए कर्च किया सिर्फ दो हजार करोड रुपिया, हमारे दस साल के हुकुमत में हमने मैनाटी डिवलिप्मेंट के लिए कर्च किया बारा हजार करोड रुपिया, अब फरक आप समझ सकते किसको मुसलमानों से प्यार है, कौन पार्टिय आपको वोट ब्यांक बना के आपका वोट लूट लिया, इस सारे बात आप समझ सकते हैं, इसलिए यहां के तमाम बाहियों से मैं गुजारिश करना चाहूंगा, जब तक केस यार जिंदा रहेगा, तब तक तलंगाना सिक्लर बने रहेगा, हम लोग एक सिक्लर रियासत है, और सिक्लर रियासत ही रहेंगे, यह हमारा उसूल है, हमारा पार्टिय का उसूल है, जो हमारे तिलंगाने का गंगा, जमना, तहजीब है, पूरे इंदुस्तान में हमें एक मिसाल है, पूरे देश के लिए, इसलिए इसको बर कि बिना कोई फरक के हम लोग सीधे-सीधे काम करते हैं आज हम पेंशन देते हैं मुसलमानों को मिलता है बच्चों के लिए रिजिजिशन कालेज बनाते हैं मुसलमान बच्चों को भी मिलता है यह छीज में और एक बात जरूर बात है आपके कहान पे में डालना चाहूंगा जो काफी जाइदा जमीन है, कांग्रेस के जमाने में सारे लूट लिये थे, आज हम सोंच रहे, मुसलमान नौजवानों के लिए मक्षाय वन्फ का जाइदा लेके, एक हम स्पेशल महिनारी बच्चों के लिए आईटी पार्क भी आईदराबाद में बनाने का मनसुबा, सों इसलिए इन तमाम चीजों को देखते हुए, आप लोग सभिता इंदराडी को जिताईए, बियारे सरकार, एक इमानदार सरकार है, हम रिश्वत को और नहीं है, लोगों को हम लूटना नहीं चाहते, जितना बगवान या खुदा हमको बुद्धी दिया, उस बुद्धी से लोगों का तरक्की के लिए हम काम करते हैं, इस चीज को समझते हुए, आप लोग जरूर यहां से माईश्वरम असेम्बली हलके से साभिता इंदराडी जी को जिताईए, बहतरीन मोतर्मा है, लोगों के लिए काम करते हैं, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, इत उतरल्लार नेंजेप्टे लोकटे माटा,